Hello everyone, welcome back to my channel. In this video we will discuss about the upcoming exam Center Eligibility Test CET in Haryana. और आज के नोटिस में बात करेंगे कि अभी अभी पब्लिश हुआ है एक नया नोटिस Cet एग्ज़ाम के रिगार्डिंग, और ये एक अमेंड नोटिस है, मतलब इसमें कुछ संशोधित किया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं 1 जून जो है वो डेट आपको नज़र आ रही है, तो ये आज का नोटिस है regarding amendment in the notification of policy of recruitment through the common eligibility test. मतलब Cet के थ्रू जो भी आपकी पॉलिसी ऑफ रिक्रूटमेंट है, जो भी भर्तियां होंगी उसमें थोड़ा सा अमेंडमेंट किया गया है। वो क्या है देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, मैं आपको बता देती हूँ। ये हिंदी में है, कोई पढ़ना चाहता है हिंदी में पढ़ सकता है भाई। ग्रुप गै पद से अभिप्राय है आपका सी ग्रुप की अध्यापन पदों को छोड़कर। जैसा कि आपको पता है कि टीचर में एच टेट होता है, सी टेट होता है, तो उनके लिए एज ए Cet ही हो जाता है, वो एज ए प्रीलिम्स ही हो जाता है। सीधी भर्ती द्वारा भरे जाने वाले ईयर मार्क पुलिस सेवा कारागार और गृह रक्षा आदि पदों के सहित ग्रुप गै के सभी पद जहां पर न्यूनतम योग्यता कक्षा टेन प्लस टू समक्ष या मैट्रिक अतिरिक्त योग्यता के साथ है, राज्य सरकार के विभाग और राज्य सरकार के स्वामित्व और नियंत्रण बोर्ड, निगम, वैधानिक निकाय या किसी अन्य अभिकरण में भर्ती। देखो क्या बोला है ये, अध्यापन पदों के छोड़कर, अध्यापन पदों को छोड़कर बाकी सबके लिए भाई Cet लागू होगा। खंड 3 के उपखंड के नियमानुसार प्रतिस्थापित किया जाएगा। मेरे को तो ये समझ ही नहीं आ रहा हिंदी में। ग्रुप गै पदों के लिए सामान्य पात्रता परीक्षा में उपस्थित होने के लिए पात्रता हेतु न्यूनतम जो शैक्षणिक मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है आपके एजुकेशन कक्षा टेन प्लस टू, ये सबको पता है। और आज ही एक नोटिस जारी हुआ था कि अगर आपने टेंथ के बाद कोई टेंथ के बाद कोई डिप्लोमा किया है तो एज इक्वल टू वो प्लस टू के लेवल का रहेगा। और ग्रुप गै मतलब डी पदों के लिए यहाँ पे उपस्थित होने के लिए आपके पास मैट्रिक, मैट्रिक में आपके पास या तो हिंदी या तो संस्कृत होनी चाहिए। ये ग्रुप गै कर्मचारी भर्ती और सेवा शर्त अधिनियम 2018 के उपबंध के अनुसार होगी। फिर बाकी वही चीज़ है भाई, आपका 75% जो आपका वेटेज रहेगा वो अदर सब्जेक्ट का रहेगा, 25 वेटेज रहेगा आपका हरियाणा जीके का। यही तो है, ये आज न्यूज़पेपर में आई थी खबर, ये एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन के रूप में उस खबर को छापा गया है, that's it, और कुछ नया नहीं है इसमें। ग्रुप गै पदों के लिए प्रश्न पत्र वरिष्ठ शिक्षा स्तर, मतलब जो आपका सी ग्रुप का Cet होगा उसमें प्लस टू लेवल का पेपर आएगा, और जो डी ग्रुप का पेपर होगा वो आपका टेंथ लेवल का आएगा। पेपर बाइलिंगुअल होगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। यही चीज़ बोली है, नथिंग एल्स, और इसमें नया कुछ भी नहीं है, ठीक है।
और इसके बाद देखो यही चीज़ इंग्लिश में यहाँ पे छापी गई है और इसके अलावा कुछ नहीं है। आई थिंक आपको समझ आ गया होगा। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो अगर सुबह आपने वीडियो देखी होगी तो उसी का ये यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, वो एक न्यूज़पेपर की कटिंग थी, ऐसे ही यहाँ पर एक ऑफिशियल लैंग्वेज में इसको डाला गया है। आई होप सो कि आपको समझ आया हो मैं क्या बोल रही हूँ। सिर्फ यही था कि ग्रुप सी के पदों के लिए ये इन्होंने यहाँ पे एक क्लैरिफिकेशन दे दिया है कि अगर टेंथ के बाद आपके पास डिप्लोमा है तो आप एलिजिबल हो प्लस टू लेवल तक के लिए, मतलब आप ग्रुप सी का Cet दे सकते हो। दैट्स इट। 75% आपका अदर सब्जेक्ट का, जैसे अच्छा इसमें एक चीज़ और देख लेते हैं कि 75% में इन्होंने कहीं मैथ भी दिया है। एक सेकेंड, मैं यहाँ पे इंग्लिश में देखते हैं ताकि समझ आएगा। देखो भाई, general awareness, reasoning, yes, quantitative ability, मतलब ये आपका पूछेंगे। क्वांट का मतलब है ये आपसे परिमाणक जो होता है ये मैथ के ही अंदर आता है, तो क्वांटिटिव एबिलिटी ये आएगा आपका, ठीक है। बाकी आपका ये रहेगा हरियाणा जीके का। इसके अलावा मैं एक चीज़ और बोलूँगी, आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट Formnotice डॉट कॉम को ज्वाइन कर सकते हैं, हमसे जुड़ सकते हैं ताकि आपको सारे upcoming result, vacancy, admit card, जितने भी ऑफलाइन ऑनलाइन फॉर्म है, आने वाली वैकेंसी है, रिसेंट की जो वैकेंसी है, सारी अपडेट आपको मिलती रहेंगी। You can join us through the Telegram channel and the Instagram page पे फॉलो कर सकते हो। गाइज अगर आप न्यू व्यूअर हो ऑन दिस चैनल तो you can subscribe this channel for the more update and thank you so much video देखने के लिए। Thank you.